हलो गाईज, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, अगर आप मेरे चैनल के उपर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए आज के वीडियो बहुत इंपोर्टेंट है, अगर आप किसी भी जमीन के मालिक है या फिर आप जमीन खरीदना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आप के लिए है मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड कीती, जहां पर मैंने बात की थी कि अगर आपको अपने लेंड के डिमार्केशन करवानी है तो उसकी प्रोसेस क्या है, तो मुझे वहाँ पर भी कमेंट आया था, मुझे बहुत सारे मैसीज आये थे कि ऑनलाइन डिमार्केशन फेसलेटी है हिमाचर करदेश के अंदर की नहीं है अगर है तो उसकी पर वीडियो बनाए कि कैसे हम ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं डिमार्केशन के लिए तो आज की वीडियो के अंदर हम वही डिस्कुस करेंगे कि ऑनलाइन आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं अपने जुमिन की निशायन दही के लिए यानि की लेंड की डिमार्केशन के लिए तो आप इस वीडियो को एंट तक देखिएगा चले वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले आपको Google ओपन करना है यहां पर आपको सर्च करना है Online Demarkation अप्लिकेशन इन हिमार्चाप्रदेश जब आप सर्च करेंगे तो आपके पास सबसे पहले वेबसाइट यहां पर आ जाएगी जहां पर लिखा है Online Demarkation Request आपको यहां पर क्लिक करना है और यह जो वेबसाइट है यह है ehimboomi.nic.in यहां पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद एक नया बेज खुल जाएगा और यहां पर आपको जो यह सारी चीज़ें बताएगी यह भरने के लिए वो आपको भरनी है जैसे मैं आपको भरके यहां पर दिखाता हूँ है चुछ सबसे पहले आपको यहां पर डीस्ट्ट करना है मैं वह कर देता हूं। उसके बाद फिर आपको यहां पर तैसील स्लश करनी है मैं वह भी कर देता हूं। मतलब की इस तरह से आपको अप्लिकेशन पूरी भरनी है जब आप पूरी बिलेज जवह मन्दी यह आउटोमेटिकली यहां पर आ जाएगा जब आप यहां पर भर देंगे उसके बाद आपको यहां पर अप्लिकेशन का नाम भरना है जो करवाना चाहता है अपने लैंड की उसका नाम भरना यहाँ पर मॉइल नमब्र भरने है और इमेल एडरेस भरना है हलांकि जो आपको इमेल एडरेस है यह कम से नहीं है उसके बाद आपको यहां पर भरना है जिसे Land Owners के डिटेल आपको भरने बड़ेगी उसके बद खसर नंबर यहांपे अब्वार को सुर्फ तिक करने हैं टिक करने के बाद यहां पर Edit खसर नंबर है Owner Name कि हesाब से आएंगे वो भी आपको यहांपे टिक करने हैं उसके बद आपको Respondent का नाम भरना है सारे option आपको मिल जाएंगे आपको सिर्फ उनके उपर क्लिक करना है Respondent खसर नमबर भी यहाँ पर आ जाएंगे और ड्रेट खसर नमबर है वो भी यहाँ पर आ जाएंगे तो इस तरह से आपको जो हुआ अप्लिकेशन भरनी है और लास्ट में यहाँ पर लिखका है Reason for Demarkation आप Demarkation लोग क्यों करवाते हैं क्योंकि जमीने विवाद होता है किसी ने आपके खसर नमबर में कायम कर लिया होता है इसलिए आप जो है वो चाहते हैं कि यह clear हो जाए कि यह खसर नमबर यह जमीन किसकी है किसके नाम से है क्या जो सामने वाला परसन है वो उस नमबर में काम कर रहा है क्या वो नमबर उसका है या फिर मेरा है इसके regarding की लोग Demarkation करवाते हैं कि अपने जमीन का पता हो कि मेरी जमीन कहां तक है तो वो आपको reason यहाँ पे देना है और last में आपको submit application जो हो कर देनी है तो इस तरह से जो हाँ आपको online Demarkation application भरनी है यह मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया जहां पे start लगा है वो compulsory है भरना अगर आपको ने एक भी छोड़ा तो application आपकी submit नहीं होगी या फिर submit हो जाएगी तो वो reject हो जाएगी तो इस तरह से आपको application भरनी है यही था इस वीडियो के अंदर अगर आपको इस वीडियो बहुत important लगी है तो आप इस वीडियो को like करें, share करें, comment करें कोई question कोरी है तो आप वो भी comment कर सकते हैं चैनल subscribe नहीं किया आदो कर दीजिए Thank you and thanks for watching